बादाम के तेल में सिर्फ ये चीज़ें मिला करके लगा लो, बाल इतने तेज़ी से लंबे होंगे कि आप देख करके हैरान हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक ऐसा रेमेडी आपसे शेयर करने वाली हूँ जो बादाम के तेल से बन करके तैयार होगा और ये आपके हेयर hair growth को बहुत तेज़ी से बढ़ाने का काम करेगा। आपने बहुत बार बादाम का तेल यूज़ तो किया होगा, लेकिन आपको किसी भी तरह का कोई बेनिफिट नहीं मिला होगा, उल्टा आपको साइड इफेक्ट हो गए होंगे, बाल झड़ रहे होंगे या फिर बालों का बढ़ना रुक गया होगा। तो दोस्तों, अगर सिर्फ दो से तीन चीज़ें मिला करके आप इस तेल को लगाते हैं अपने बालों में, तो आपके बाल ऐसे ही लंबे, काले, घने, मोटे और मजबूत हो जाएंगे। अगर बाल सफ़ेद हो रहे हैं, स्कैल्प में गंजापन आ रहा है, बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं और आपने तरह तरह के प्रोडक्ट्स यूज़ करके थक गए हैं, तो आप इस रेमेडी को ध्यान से देखिए और इस रेमेडी को यूज़ करना शुरू कर दीजिए। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जो अभी आपके कंघी में भर भर के बाल आ रहे हैं ना, वो बालों का गिरना बंद हो जाएगा और बाल ऐसे ही लंबे, काले, मोटे और चमकदार हो जाएंगे। तो दोस्तों, इसे कैसे बनाना है, कैसे यूज़ करना है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। बस ये आप ध्यान रखना कि स्कैल्प से गंजापन ये ख़त्म करने का क्षमता रखता है, ठीक है दोस्तों। और स्कैल्प में अगर डैंड्रफ हो गए हैं तो डैंड्रफ तो एकदम ख़त्म ही हो जाते हैं। तो दोस्तों, अपने बालों को हेल्दी रखने के लिए बादाम का तेल सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। जितना ज़्यादा अच्छा आप ब्रांड का यूज़ करेंगे उतना ही ज़्यादा अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं यहाँ पर Bajaj almond oil use कर रही हूँ, आप कोई दूसरा ब्रांड का भी बादाम तेल यूज़ कर सकते हैं। बजाज आमंड ऑयल मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि ये हर घर में अवेलेबल हो जाते हैं, मैक्सिमम लोग इसे यूज़ करना पसंद करते हैं। इस ऑयल का ये बेनिफिट होता है कि इसे लगाने के बाद भी बाल चिपचिप नहीं होते हैं, बालों में हेवीनेस का फील नहीं होता है। लगाने के बाद भी आप आराम से कहीं भी आ जा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो जितना मात्रा में आप इस तेल को बनाना चाहते हैं उतना आप ले सकते हैं। और एक चीज़, अगर आप ज़्यादा मात्रा में भी बना लेते हैं तो आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, कोई भी घबराने वाली बात नहीं है कि हमारा ऑयल वेस्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं होने वाला है। आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं और आप इसे बाद में भी यूज़ कर सकते हैं। ये उतना ही ज़्यादा इफेक्टिव होगा जितना कि जिस दिन आप बनाएंगे उस दिन इफेक्टिव होगा, ठीक है फ्रेंड्स। बस आपको इसे ग्लास कंटेनर में रखना होगा। अब यहाँ पर हम डाल रहे हैं ब्लैक क्यूमिन शेड, इसे मंगरेल भी कहा जाता है और इसे कलौंजी भी कहा जाता है। ये हमारे सफ़ेद हो चुके बालों को वापस काला बनाने में बहुत ज़्यादा असरदार होता है और प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर से प्रिवेंट करने का काम करता है। दोस्तों, अब दूसरा इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा फेनुग्रीक सीड, मेथी दाना। मेथी दाना और कलौंजी सीड ये दोनों ही इतना ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं हमारे बालों के लिए, बालों की लंबाई को बढ़ाने के लिए और hair fall को कम करने के लिए कि मैं आपको क्या ही एक्सप्लेन करूं। आप जब इसे खुद यूज़ करते होंगे ना तो आप खुद ये नोटिस करते होंगे कि यार सच में ये मैजिक के जैसे हमारे बालों पर काम करता है। बालों का झड़ना एकदम कम हो जाता है, बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ने लगती है।
तो दोस्तों इसे हमें एक एक चम्मच डाल देना है और इसे हमें गैस के फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें इसे पकाना है। आप चाहें तो इसे डबल बॉइलिंग मेथड से भी पका सकते हैं, लेकिन मैंने हेवी तल वाला बर्तन का यूज़ किया है, इसलिए मैं इसे डायरेक्टली पका रही हूँ। ठीक है दोस्तों, जब आप इसे पकाएंगे तो आप देखेंगे कि धीरे धीरे झाग बनना शुरू हो जा रहा है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इस पर हमने मेथी दाना डाला हुआ है। ठीक है, इसलिए आपको घबराना नहीं है कि झाग बन रहा है, हम इसे यूज़ करेंगे तो हमारे बालों में साइड इफ़ेक्ट्स तो नहीं हो जाएंगे, बिल्कुल नहीं होंगे साइड इफ़ेक्ट्स। बस आपको इसे अच्छे से पका लेना है, कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पर, बिल्कुल लो फ्लेम पर पका लेना है। और दोस्तों जब ये दोनों चीज़ें फेनुग्रीक सीड और ब्लैक क्यूमिन सीड दोनों ही अच्छे से पक जाए, झाग का बनना थोड़ा कम हो जाए, उसके बाद आपको बर्नर ऑफ कर देना है। और बर्नर ऑफ करने के बाद ही आपको यहाँ पर ड्राई हिबिस्कस फ्लावर डाल देना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया था। अगर आपके पास फ्रेश मौजूद है तो जब आप फेनुग्रीक सीड डालेंगे और कलौंजी डालेंगे उसी टाइम आपको फ्रेश हिबिस्कस फ्लावर डाल देना है और कुछ एक दो पत्ते भी आप डाल सकते हैं, इससे भी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब इसे डालने के बाद हमें, अगर आपने फ्रेश डाला हुआ है थोड़ा सा पकाएंगे और अगर आपने ड्राई डाला हुआ है तो बर्नर बिल्कुल भी आपको ऑफ ही रखना है, आपको इसे ऑन नहीं करना है, आपको इसे दोबारा से पकाने का ज़रूरत नहीं है। बस ये आपको इस गरम तेल में इसे डाल देना है और फिर ऐसे ही छोड़ देना है। अब ये तेल हमारा बन करके तैयार हो गया है। तैयार होने के बाद दोस्तों आपको इसे सिंपली छान लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटे-छोटे पार्टिकल्स आपको दिखाई पड़ रहे होंगे, लेकिन ये पार्टिकल्स आप अपने बालों पर लगाएंगे ना तो आपको बालों में कभी मतलब कहीं भी नज़र नहीं आएंगे, तो इस चीज़ से आपको पैनिक नहीं होना है। बस ये तेल हमारा बन करके तैयार हो गया है और इस तेल को लगाने से पहले आपको अच्छे से अपने बालों को कंघा कर लेना है ताकि हमारे बाल उलझे ना और बाल मतलब तेल लगाते वक्त बाल झड़े ना। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब पूरे हेयर लेंथ पर अच्छे से लगा लेना है। सेक्शन छोटे-छोटे सेक्शंस करते हुए बालों में लगाएंगे तो ये अच्छे से लग जाते हैं। और उसके बाद हमें अपने स्कैल्प में लगाना है, हेयर रूट में लगाना है ताकि ये पेनेट्रेट हो जाए और हमारे हेयर रूट को स्ट्रेंथ मिले, न्यूट्रिएंट्स मिले, जिससे हमारे बालों के जो जड़ हैं वो मजबूत हो जाएं और बालों का झड़ना एकदम कम हो जाए। तो दोस्तों आपको इसी तरह से लगा लेना है, पूरी रात ऐसे ही छोड़ देना है और नेक्स्ट सुबह हेयर वॉश कर लेना है। सिंपली जैसे आप कोई भी नॉर्मल हेयर ऑयल को लगाते हैं ना, वैसे ही आपको इस तेल को भी लगा लेना है और आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, हर कोई इसे यूज़ कर सकता है।